जोहार झारखंड। नमस्कार, live Indian guard से मैं केतकी। Indian guard के सभी दर्शकों को रक्षाबंधन की ढेरों शुभकामनाएं। आज पूरा देश मना रहा है रक्षाबंधन का त्योहार। रेशम के एक धागे से भाई और बहन के स्नेह को बांधा जा रहा है। श्रावण पूर्णिमा को मनाए जाने वाले इस त्योहार में बहन अपने भाई के मस्तक पर टीका लगाकर रक्षा का बंधन बांधती है और साथ ही रक्षा का वचन भी लेती है। साथ ही भाई बहनों को उपहार भी देते हैं। साल में सावन के महीने में आने वाले इस त्योहार को लेकर भाई और बहन पूरे साल इंतजार करते हैं और अगर भाई कहीं दूर रहता हो, कहीं नौकरी में हो, तो भी आज के दिन छुट्टी लेकर घर जरूर आता है। लेकिन उनके बारे में क्या जो सीमा पर तैनात होते हैं, जो पूरे देश की रक्षा करते हैं। जी हाँ, भारत के वो जवान जो अपनी सुरक्षा की चिंता नहीं करते, लेकिन देशवासियों की सुरक्षा के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। सरहद पर तैनात भारत के उन वीर जवानों की कलाइयाँ खाली ना रह जाएं, इसलिए देश भर से बहनें राखियाँ भेजा करती हैं। लेकिन केवल सरहद ही नहीं, पूरे भारत में जवान अलग-अलग जगह अपनी पोस्टिंग पर तैनात होते हैं, अपने घरों से दूर रहते हैं। कहीं कैंप में तो कभी-कभी जंगलों में भी उनकी तैनाती होती है, जहां फ़ोन की सुविधा तक नहीं पहुंच पाती, तो राखियां कैसे डिलीवर होंगी। ऐसे में कोशिश यही होती है कि स्थानीय महिलाएं इन जवानों को उनकी बहनों की कमी महसूस ना होने दे। बुधवार को सीआईएसएफ यूनिट धनबाद के कोयला नगर में जो स्थित है, वहां के जवानों के चेहरे खिल उठे जब शक्ति समर्थन फाउंडेशन की बहनें राखी लेकर वहां पहुंची। हाथों में थाल लिए, रोड़ी के साथ टीका करते हुए और उसके बाद उन्होंने कहा, भाई जरा कलाई आगे करना।
भाइयों को उनकी बहनों की कमी महसूस ना हो, इसलिए शक्ति समर्पण फाउंडेशन की संतोषी आनंद, मधु सिन्हा, अंजलि प्रसाद, संगीता सिंह, संगीता शर्मा, मनी सिंह और सुषमा सिंह वहां पहुंची और उन्होंने राखी का त्यौहार मनाया उन लोगों के साथ जो केवल अपनी बहनों की नहीं बल्कि पूरे भारत की रक्षा करते हैं।